नमस्ते बच्चों, कैसे हो आप सब? आज हम हिंदी में पढ़ेंगे वचन के प्रकार। वचन कितने प्रकार के होते हैं? वचन दो प्रकार के होते हैं। फर्स्ट एक वचन, सेकेंड बहुवचन। एक वचन मीन्स सिंगुलर नंबर, बहुवचन मीन्स प्लुरल नंबर। सबसे पहले हम एक वचन के बारे में पढ़ते हैं। एक वचन जिस संज्ञा शब्द से एक वस्तु या एक संख्या का पता चले उसे एक वचन कहते हैं। जैसे लड़की, लड़की शब्द से हमें एक लड़की या लड़की की संख्या एक का पता चल रहा है, इसलिए यह एक वचन का उदाहरण है। गमला, आँख, इन सारे शब्दों से हमें एक वस्तु एक संख्या का पता चल रहा है, इसलिए ये सारे एक वचन हैं। अब बहुवचन, जिस संज्ञा शब्द से एक से अधिक वस्तु या एक से अधिक संख्या का ज्ञान होता है उसे बहुवचन कहते हैं। जैसे लड़कियां, लड़कियां कहने से हमें एक से अधिक लड़की मीन्स लड़कियों की संख्या एक से अधिक है, तभी हम लड़कियां कह रहे हैं, अतः यह बहुवचन का उदाहरण है। गमले, आंखें, ये सारे बहुवचन के उदाहरण हैं। एक वचन शब्दों को बहुवचन में बदलें। एक वचन शब्दों को हम बहुवचन में कैसे बदलते हैं उसके कुछ उदाहरण नीचे दिए गए हैं। एक वचन सिंगुलर नंबर, बहुवचन प्लुरल नंबर। एक वचन तितली, बहुवचन तितलियां। लड़की लड़कियां, बिल्ली बिल्लियां, टॉफी टॉफियां, कुर्सी कुर्सियां, बकरी बकरियां, खिड़की खिड़कियां। इन सारे शब्दों में हम देखते हैं कि एक वचन में सब में बड़ी ई की मात्रा लगी हुई है, लेकिन जब हम इसको एक वचन से बहुवचन में बदलते हैं या फिर एक वचन से बहुवचन इनका बनाते हैं तो ये सारी बड़ी ई की मात्रा छोटी ई में बदल जाती है और सब में या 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 लग रहा है। इस तरह हम एक वचन से बहुवचन बनाते हैं। कुछ और उदाहरण, पत्ता पत्ते, लड़का लड़के, बच्चा बच्चे, पुस्तक पुस्तकें, कपड़ा कपड़े, माला मालाएं, यहाँ माले नहीं बोलेंगे मालाएं, वस्तु वस्तुएं, चूहा चूहे। ये कुछ एक वचन से बहुवचन के उदाहरण हैं।